hanuman jayanti Ke Mauqe Par और उस पर भारी पथराव हुआ है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से एक खास समुदाय वर्ग के द्वारा hanuman jayanti पर शोभा यात्रा पर पथराव होता है। इस बारे में कई नेताओं ने भी ट्विटर पर ट्वीट किए हैं। लगातार सोशल मीडिया पर यह चर्चा का विषय बना हुआ है। साथ ही आपको बता दें कि बीजेपी के वरिष्ठ नेता कपिल मिश्रा ने भी इस पर ट्वीट किया है। कपिल मिश्रा पर इससे पहले कई बड़े आरोप लगाए जा चुके हैं कि जहां पर वो भाषण देते हैं उसके बाद दंगा भड़क जाता है। कपिल मिश्रा का जो ट्वीट आया है वो हम आपको बताते हैं और साथ ही उन्होंने जानकारी दी है कि जहांगीरपुरी में शोभा यात्रा पर पथराव हुआ है। कपिल मिश्रा ने ट्वीट करते हुए इस बारे में जानकारी देते हुए लिखा है कि दिल्ली के जहांगीरपुरी में हनुमान जन्मोत्सव पर हुआ पथराव आतंकी हरकत है। बांग्लादेशी घुसपैठियों की बस्ती अब भारत के नागरिकों पर हमले करने की हिम्मत करने लगी है। इनके एक एक के कागज चेक करके गैर कानूनी घुसपैठियों को देश से निकालना अब जरूरी हो गया है। साथ ही उन्होंने जहांगीरपुरी में जो कुछ भी हुआ है उसका हैशटैग भी यूज किया है। तो आप समझ सकते हैं कि अब दिल्ली में जो हिंसा हुई है अब उसकी भी चर्चा सोशल मीडिया पर होनी शुरू हो गई है। इससे पहले हमने देखा कि जब दिल्ली में शोभा यात्रा निकाली जाती है तो उस पर पथराव हो जाता है। आप समझ सकते हैं कि किस प्रकार से देश में जो माहौल है वो खराब करने की कोशिश की जा रही है। कुछ बयानबाजी भी चल रही है, कुछ राजनीतिक लाभ भी इसमें हो रहा है, लेकिन साथ ही लोगों को भिड़ाने का काम भी जारी है। इस वक्त इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से दो वर्ग समुदाय के लोग आपस में भिड़ रहे हैं, भारी पथराव हो रहा है और वहां पर जो कारें खड़ी हैं, जो गाड़ियां हैं, उसे भी जला दिया गया। हाथों में तलवार है, ऐसा भी दावा किया जा रहा है। सोशल मीडिया पर कई सारे वीडियोस अब वायरल हो रहे हैं और कई बड़े सवाल खड़े हो रहे हैं। केंद्र सरकार और दिल्ली सरकार दोनों से सवाल पूछे जा रहे हैं कि अगर इतनी भारी मात्रा में पथराव हुआ है, गाड़ियां जला दी गई हैं, तो ये किसकी कमी है, जिम्मेदारी किसकी बनती है, ये भी सवाल खड़ा हो रहा है। साथ ही आपको बता दें कि दिल्ली पुलिस के जवानों पर भी अटैक हुए हैं और कई जवान घायल बताए जा रहे हैं। कई और भी लोग हैं जो शोभा यात्रा में शामिल हुए थे, वो भी घायल बताए जा रहे हैं। सोशल मीडिया पर जो तस्वीरें हैं आप देख सकते हैं कि इसमें किस तरीके से दो, अ, पक्षों के बीच, दो गुटों के बीच में किस प्रकार से, अ, संघर्ष होता है और उसमें गाड़ियां भी जला दी जाती है। जिस प्रकार से लोग पथराव कर रहे हैं और वहां पर हथियार लेकर भी लोग निकलते हैं, इस सब का अब सोशल मीडिया पर विरोध भी हो रहा है। कुछ लोग ये बता रहे हैं कि ये बांग्लादेशी घुसपैठी हैं और जल्द से जल्द इनको वहां से खाली कराया जाए। लूटपाट और चोरी की जो वारदातें हैं वो पहले भी इस इलाके में होती रही हैं। जहांगीरपुरी की अगर हम बात करें तो ये ऐसा इलाका आता है दिल्ली में जहां पर घनी आबादी है। अब ऐसे क्षेत्र में शोभा यात्रा निकालना और एक खास वर्ग समुदाय को रास ना आना और उसके बाद।